नमस्कार, हमारे YouTube channel LNB electrical में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं एक transformer winding डाटा के बारे में कि कैसे मैंने ये transformer winding किया, किस डिटेल से मैंने इसे winding किया, ठीक है। इस transformer का जो रेटिंग होगा वो 220 वोल्ट बाई 24 वोल्ट होगा, ठीक है, 700 वीए का। तो देखिए, मैंने इसकी कॉइल को वाइंड कर लिया है, तो मैंने सोचा कि आपसे Share करूं इसका डिटेल कि कैसे हमने winding किया, ठीक है, ताकि आपको भी इस रेंज का यदि transformer का आवश्यकता हो तो आप हमारे इस winding डाटा से सहज से बना सकेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ इस transformer की रेंज के बारे में, ठीक है। तो इसमें इनपुट जो, ये जो transformer की इनपुट सप्लाई होगी, ठीक है, इनपुट जो सप्लाई होगी वो होगी 220 वोल्ट, और आउटपुट जो सप्लाई होगी, आउटपुट सप्लाई जो होगी इस transformer की, जो मैं अभी winding डाटा बताऊंगा आपको, वो होगी 24 वोल्ट, ठीक है, और 700 वीए का होगा, वोल्ट एम्पियर 700 वीए का होगा, ठीक है, 700 वीए का होगा ये transformer. तो इस transformer की winding करने के लिए सबसे पहले हमें किस किस चीज की आवश्यकता होगी ये तो हमने बता दिया आपको कि इसका स्पेसिफिकेशन क्या क्या है, ठीक है। 220 वोल्ट इनपुट आप दे सकते हैं, 24 वोल्ट आउटपुट ले सकते हैं, 700 वीए इसकी कैपेसिटी होगी, ठीक है। तो बात करते हैं हम किस किस चीज की आवश्यकता होगी। तो सबसे पहले होगी बोबिन की, ठीक है, सबसे पहला बोबिन। तो बोबिन जो हमने लिया है, अब बोबिन का हम मेजरमेंट कर कर आपको दिखा रहा हूं, ठीक है। बोबिन का मेजरमेंट हम आपको कर कर दिखा रहे हैं। वर्नियर से हम इसको मेजर कर ले रहे हैं। सबसे पहले इसकी लंबाई को देख ले रहे हैं हम, ठीक है, 43 आ रहा है, ठीक है, और ये भी 43 है, ठीक है, 43 एम एम। तो इसे मैं नोट कर ले रहा हूँ। जो हमने बोबिन साइज लिया है, ठीक है, बोबिन साइज जो लिया है ये फोर, इसकी जो बोबिन का जो इनर डायामीटर है, इनर डायामीटर, डाया जो है, इनर डाया, वो है आपका फोर, जो इसकी विड्थ है यानी कि चौड़ाई, वो है 43 mm और जो लेंथ यानी कि लंबाई जो होगी, लंबाई जो है वो 43 mm है। 43 mm बाई 43 mm है, ठीक है। अब हमें वायर की आवश्यकता होगी, तो हमने इसमें winding करने के लिए दो गेज की वायर का इस्तेमाल किया है, ठीक है, दो अलग अलग गेज की वायर का इस्तेमाल किया है। सबसे पहले जो आपको वायर गेज लेना है एस डब्ल्यू जी, ठीक है, वो साढ़े सत्रह नंबर लेना है, ठीक है, यानी कि सेवनटीन पॉइंट फाइव, ठीक है। और एक एस डब्ल्यू जी लेना है साढ़े नौ, यानी कि नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है। बोबिन ले लिया, वायर ले लिया। अब हम winding डाटा के बारे में चर्चा करेंगे। तो इसकी तीसरा हम बात करेंगे winding डाटा। तो इसकी जो winding डाटा होगी वो कुछ उस प्रकार होगी, ठीक है। ये प्राइमरी winding है, प्राइमरी winding है, और ये सेकेंडरी winding है, सेकेंडरी winding, ठीक है। प्राइमरी winding में हमें लेना है साढ़े सत्रह नंबर गेज के वायर को, ठीक है, कितना गेज एस डब्ल्यू जी कितना लेना है, साढ़े सत्रह से हमको वाइंड करना है। टर्न कितना देना है इसमें, टर्न देना है तीन सौ सत्रह टर्न। फिर हमें सेकेंडरी winding करना है साढ़े नौ नंबर गेज के वायर से, साढ़े नौ नंबर गेज की वायर से कितना टर्न देना है, टर्न देना है टोटल जो टर्न होगा सेकेंडरी winding में वो होगा थर्टी फोर टर्न, ठीक है, थर्टी फोर टर्न winding करना है।
ये प्राइमरी winding होगी, ये सेकेंडरी winding होगी। इसमें इन हो जाएगा 220 वोल्ट एसी और इधर आउट हो जाएगा 24 वोल्ट एसी। ठीक है, तो इस winding डिटेल के आधार पर यदि आप transformer की winding करते हैं 100%, ठीक है, 100% सक्सेसफुल होगा। और 100% जो हमने वोल्टेज आपको बताया वो इनपुट भी उतना आप दीजिएगा तो आउटपुट उतना निकलेगा। ठीक है, एकदम मतलब परफेक्ट winding डाटा है। तो मैं आशा करूंगा आप हमारे इस वीडियो को फुल वॉच करने के बाद आप इस winding डाटा को समझ पाए होंगे। यदि आपको अभी भी कोई दिक्कत है इस winding डाटा के बारे में तो कृपया Comment करें, मैं उसका जवाब दूंगा। ठीक है, तो हाँ, तो एक बार मैं समरी में आपको बता दे रहा हूँ क्या क्या करना है। इनपुट सप्लाई जो इसमें ये जो हमने transformer winding किया 220 वोल्ट है, आउटपुट जो है 24 वोल्ट है एसी, ठीक है, और भी जो है वो 700 भी है। सबसे पहले बोबिन साइज की बात करते हैं। इनर डाया जिसकी चौड़ाई 43 mm है, लेंथ भी 43 mm है। ठीक है, हमें दो गेज के वायर लेना है, एक साढ़े सत्रह एक साढ़े नौ। ठीक है, साढ़े सत्रह गेज, सत्रह, साढ़े सत्रह नंबर गेज के वायर से ये होगी, साढ़े सत्रह नंबर गेज के वायर से हमें प्राइमरी winding करना है 317 टर्न। ठीक है, साढ़े नौ नंबर गेज की वायर को लेना है, फिर हमें वाइंड करना है सेकेंडरी winding 34 टर्न। ठीक है, winding करने के बाद हमारा ये ये वोल्ट आउटपुट और इनपुट जितना जितना हमने लिखा, इनपुट 220 वोल्ट और आउटपुट 24 वोल्ट एसी निकलेगा। ठीक है, हाँ, और एक बात मैं बता दे रहा हूँ, जो आप लेयर पेपर, लेयर पेपर का इस्तेमाल करेंगे वो अच्छी क्वालिटी का, ठीक है, इंसुलेशन जो layer paper, insulation layer paper का जो इस्तेमाल करेंगे वो अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। मैंने यहाँ नोमेक्स, ठीक है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का इंसुलेशन पेपर का इस्तेमाल किया है, इसलिए आप भी करें। और मैंने यहाँ जो बोबिन का इस्तेमाल किया है ना, ये ग्लास बोबिन का इस्तेमाल किया है। ठीक है, ग्लास बोबिन सबसे अच्छा होगा यदि आप कर पाए तो, ठीक है, नहीं तो आप बेकेलाइट का भी प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, और बार्निश, बार्निश एक महत्वपूर्ण महत्व रखता है। ठीक है, बार्निश अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल करें।
और क्या, और कोई दिक्कत नहीं होगा इस transformer से, बहुत ही अच्छा काम करेगा, ठीक है। मैंने इसके पहले भी और एक दो इसी डिटेल से हमने बनाया, बहुत ही अच्छा काम कर रहा है, ठीक है। तो यदि आप हमारे इस वीडियो को देखकर कुछ सीख पाए होंगे, ठीक है, आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक, सब्सक्राइब और Share ज़रूर करें। धन्यवाद।